यह 24 नॉम्बर का जो वेकेंसी है वो क्या आएगी या फी जूट है या फिर साच है और आएगी तो कितनी आएगी है अभी जाहिन दोस्तों मैं आपका मित्र अजय गुपता आपको फिर से इस चैनल के माध्यम से हार्थी का भी नंदन करता हूं दोस्तों हम रोग SSGD या फिर डिफेंट से लेटेर जो भी नोटिफिकेशन आती है या फिर उसे लेटेर कुछ गाड़ हम इस चैनल के माध्यम से आपको करते रहता हूं और उसी कड़िक को आगे बढ़ाते भी आज एक फिर से बहुत इंपर्टन टॉपिक बात करने वाले हैं SSGD का वेकेंशी है उसमें लगवक 75,000 के आसपास वेकेंशी थी तो क्या हो सच है या जूट है ठीक है तो इस लेटेड हम आपको इस वीडियो में complete information दूँगा उससे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप वीडियो को सेर नहीं किए तो वीडियो को सेर कर दिजे ओर चैनल को सबस्राइब कर दिजे तकि जब भी मेरा इस तरह का वीडियो अप्लोड हो तो आप लोग notification रात कर सके दोस्तो इस वीडियो में इस चैनल के माद्वियो से उस लेटर हम आपको इस चैनल के मादेम से वीडियो देते रहूँगा तो आप लोग जोड़े रहिएगा बीच-बीच में जब भी अगर आईसा कुछ नोटिफिकेशन भी आउट होती है तो हम उस लेटर भी वीडियो बनाऊँगा तो चलिए अभी सबसे पहले जो रत जो है वो आपका है SACGD को लेकरके जो 24 नुमर को जो लोग हवा है या सच है या क्या है वो जोट है वो अभी हम लोग इसमें बात कर लेते हैं लेकि दोस्तों सबसे पहले बात रना चाहूँगा कि अभी जो कुछ दिन पहले आपका एक PDF वाइरल हुआ था वो तो पूरी तरह से फेक है वो आपका बिल्कुल सही नहीं है 24 नुमर को वेकेंसी आएगी ये तो बात तैह है कि लावग 24 नुमर को वेकेंसी आ ही जाएगी लेकिन वो जो पीडियाप था वो बिल्कुल गलत था वो वेकेंसी जीस तरह का डिटेल वहां दिया गया था वो आपका सही नहीं है उससे बहुत सारा एरर भी था ठीके 2324 के जगा 2022 लिखा हुआ था बहुत सारा एरर था बिल्कुल कहीं से भी सचने लगा था हमने वी पीडियोप को देखा तो जो उस पीडियोप को देखे हैं और उसी पे उमिद लगाएं कि इतनी वेकेंसी आगी तो तो तरह कहना दा मुश्किल है अभी सबसे पहले तो कितनी वेकेंसी आगी उसका को डिटेल सब्सक्राइब तो त्यारी में इंप्रूमेंट की 24 सनुमर को वेकेंसी आएगी इसके लिए आपको ज्यादा डौत रखने की जुरत नहीं है अपना त्यारी इंप्रूमेंट रखेएगा ज्यादा दिन समय नहीं है फारवरी मार्च में आपको इसका एक्जाम होने वाल है त बहुत सारा वीडियो आते रहता है कि आ गई SSJD की भेकेंसी यह सबसे आप बचिए ठीक है जितना कम से कम हो से कि मोबाईल को यूच कीजिए और अभी आपको पढ़ाय में ज्यादा फोकस कीजिए दोस्तों यही बताना था मेरा ठीक है और कोसिस करें कि में कम समय में ज्यादा कुछ आप लोगो गैट कर पाऊं इसलिए ज्यादा लंबा वीडियो ना बना तो मैं यही तक वीडियो को रखता हूं और कोसिस किजिए कि मैं उम्मीद भी करूँगा कि आप पढ़ रहे होंगे और नहीं पढ़ रहे होंगे तो फिर अपना पढ़नाय स्टार्ट कर दीजे सम बिल्कूर समय ना गवाएं ठीक है सही तरीके से गैट ले लिजिए जहां पर पढ़ रहे हों अपना पढ़ने के लिए कि की सतरा का स्ट्रजी चाहिए मैं वीडियो बना दिया हूं उसमें व अगले वीडियो में पत्ता के लिए बिदा लेते हैं अपना ख्याल रखे वेकेंसी 24 नमर को आईगी यह याद रखिएगा अपना त्यारी जोड लगा के कीजिए चलिए ठीक जाहें